नमस्कार बहुत स्वागत है आपका आप देख रहे हैं ग्रैन धर्मा सनमार्ग सूरी को सर्वती साक्षी भूतम यानि सब कुछ देखने सुनने वाला कहा गया है सूरी जो परत्यक्षदेव हैं और उनको नित्ते दिन जल अरपित किया जाता है उनकी पूजा की जाती है लेकिन सूरी को अगर हम जल देते समय कुछ पिषय सव स्थु अरपित करें तो हमारी मनुकामना अकिसिग्रेपुरी होती है लेकिन सूरे देप को जल अर्पित करने का विसेश बिधान भी है धार्मिक दृष्टी से तो हम सूरे को जल देते ही हैं लेकिन इसके फायदे भी बहुत होते हैं और आज हम आपके साथ बहुत सारी बाते करेंगे देखिए सूरे जो पिता का कारक है आत्मा का कारक है मान समान और सुख सम्रिधी देने वाला ग्रह है और अगर सूरे को जलाब सही तरीके से दे तो कुंडली के सारे दोस ही समाप्त हो जाते हैं सूर्य का दिन है रवी बार और रवी बार के दिन अगर विशेश वस्तु का दान करें तो आपके जीवन के कस्ट कम होते हैं सूर्य देव की जो लोग पूजा करते हैं उनके जीवन में सत्रू विरोधी उन्हें जादा परेसान नहीं कर पाते क्योंकि वो सत्रों पर विजय प्राप्त कर लेते हैं और सूरे देव की पूजा से भाग में राजयोग भी बनता है तो अगर आप सूरे देव को जल अर्पित करते हैं तो कुछ बातों का ध्यान डखना चाहिए एक बात उसके पहले जान ले कि सूरे देव को जल अर्पित करने के समय हमेशा तामबे के ही बरतन का यूज करें क्योंकि तामबे के पात्र से अगर आप जल देते हैं तामबा जो सूरे का कारक वस्तू है तो इसके फल आपको कई गुनाधिक मिलते हैं भूल कर भी स्टील के लोटे से कांच के बरतन से प्लास्टिक से आप सूरे को जलना दे वैसे तो आपके पास नहीं है कुछ श्टील ही है तो आप दे सकते हैं लेकिन कोसिस करें कि तामबा का छोटा ही लोटा हो पर तौमबे के बरतन से दे सूरे को जब आप जल अर्पित कीजिएगा तो उसके बिशेस प्रियोग होते हैं सबसे पहले तो सूरे योदे से पहले आप अस्नान बेगेरा कर ले इसके बाद जब सूरे उदय हो रहे हों कम से कम सुबह आठ बजे के पहले जल दे दे तो अच्छा है अब एक बतन में जल ले जल में थोड़ी सी मिस्री डाले सुरी को मीठा जल चढ़ाने से कुंडली के असुव मंगल का दोस सवाफ्थ हो जाता है और सुरी को जब आप मिस्री डाल कर जल अरपित करते हैं तो मंगल बढ़िया होता है और जीवन में जो रक्त की समस्या है पारिवारी जीवन की समस्याय दूर हो जाती है अगर आप चाहते हैं कि जीवन में खूब धन, मान, सम्मान यस बढ़ता रहे तो रभी बार के दिन एक बरगत के पत्ता ले ले उस पर हल्दी से स्वस्तिक बनाए और इसको धूब दीब दिखा कर अपने घर में सुरक्षित रख ले तो आपके जीवन में धनकी कमी नहीं होती हर एक मेहने में आप इसको चेंज करें पुराने वाला कहीं मिट्टी में दवा दे और फ्रेस फिर से बना ले रभी बार के दिन भूल कर भी सरसों का तेल और अदरक का सेवन ना करें वरना जीवन में मान सम्मान यस प्र अधाएं आएंगी और सरकारी नौकरी बेगरें प्राप्त करना चाहते हैं तो अधक और सरसों का तेल का सेवन मत कीजे रभी वार के दिन आप उसके जगर कोई भी तेल खा सकते हैं और इसके साथ ही नौन बेज अगर खाना हो तो दूसरे पहर में खाएं यानि दिन उसके समय मत खाईये रात के समय आप खा सकते हैं आपके मानने पर है लेकिन अगर आप चाहते हैं कि सूरे मजबूत रहे तो ये छोटे से परियोग आपको करना चाहिए तो अब जानते हैं कि सूरी को आप जैसे हमने कहा स्टील, चांदी, सीसा, प्लास्टिक के बर्तन से जल नहीं देना चाहिए जहां तक संभव हो जब आप जल देंगे तो पहले बर्तन में आपको जल लेना है ताम बेब के बर्तन में दोनों हाथों से लोटे को पकड़े अब जल सदैब सिर के उपर से ही अरपित करना चाहिए आप जहां पर जल अरपित करेंगे कोसिस करें कोई पात्र रख ले और उसी में जल गिरे हलके खुलके अगर छीटे पैरो तकाते हैं कोई दिकत नहीं है लेकिन डिरेक्ट नहीं आना चाहिए सूरी की किरने ब्यक्ति के सरीर पर पड़ती है सूरी के साथ नोगरह भी मजबूत होते हैं जब आप जल अरपित करेंगे तो उसमें गुड़ और चाबल डाल दे ऐसा करने से आपके जीवन के कस्ट कम होते हैं जब आप सूरी को जल अरपित करते हैं तो बहुत तरीके से चीज़ें अरपित करके दिये जाते हैं ताकि आपके गरहों की बाधाएं समाथ हो जाए अगर पित्तरी दोस हो जीवन में आपको लगे कि हर कदम पर बाधाएं हैं कोई भी काम में सफलता नहीं मिल पा रही घर में सुमंगल कारे नहीं हो पा रहे तब सुरे को जल देते समय लोटे में एक चुटकी काला तिल डाल कर अरपीत करें तो आपके जीवन की समस्त बाधाएं समाप्त हो जाएगी और आपका सनी सुब फ और सुरे अर्ध का संपुर्ण लाब आपको नहीं मिलेगा इसलिए अर्ध देते समय आपको एक मंत्र भी जब करना चाहिए कौन सा मंत्र है ओम एही सुरे सहस्तरान सो तेजो रासे जगत पते अनुकंपे माम भक्तिया ग्रिहनार्थ दिवाकरह इस मंत्र का जब करके सुर सुरी में जल लेकर अपने चारो और छिड़के फिर जहां पर आप खड़े हैं वहीं पर तीन बार घूम कर प्रक्यमा करें घूमेंगे कैसे जैसे घड़ी घूमती है ठीक उसी पेकार घूमिए इसके बाद आप जहां पर खड़े हैं वहां पर खड़े होकर नमन कीजिए और परानी कथाओं में भी सुरी उपासना का महत मिलता है सुरी को रोज अगर आपका पैसा किसी ने ले लिया है कहीं फस गया है कोई वापस नहीं कर पा रहा या फिर आपका पैसा कहीं ब्लॉक है आप चाहते हैं कि आपका पैसा आपको मिल जाए तब जब भगवान सुरी को जल अर्पित करें तो रभी बार के दिन से सुरू करके अगर आप महिला हैं तो लगातारे कईस दिन अगर आप पुरुस हैं तो लगातार 27 दिन एक प्रक्रिया करना है जल में 11 लाल मिर्च के बीज या फिर एक चुटकी लाल मिर्च के बीज डाल कर अर्पित करें भगवा बेहतर होता है, जीवन में कस्ट कम होते हैं, सत्तरू विरोधी जादा परेसान करें, आपको लगे कि सत्तरू बहुँ जादा परेसान कर रहे हैं, तब जल में लाल गुड़हल के पुस्पो डालकर सुरी को अरपित करें, तो सत्रू बिरोधी सांथ हो जाते हैं अगर बैबाहिक जीवन में समस्या है या फिर आपका बिवार नहीं हो पा रहा है तब जल देते समें सूरी को जल में एक चुटकी हल्दी डाल कर अरपित करें जो बिद्यारती हैं पढ़ाई पे फोकस करने के लिए पढ़ाई में अच्छा करने के लिए जब सूरी को जल अरपित करें तो उसमें सियाही डाल कर अरपित करें जादा नहीं दोगुन डाल कर अरपित करें तो पढ़ाई लिखाई में मन भी लगेगा और आपका खुब तेज बढ़ेगा जोतिस में इन चीजों का पालन करने से जीवन के कस्ट कम होते हैं सूरे को जल देते समें अगर आप लाल चंदन या रोली डाल कर अरपिद करें तो फिर आपका अच्छा स्वास्त रहता है और जल अरपिद करते समें गायतरी मंदर का जब कीजिएगा आप चाहें तो इसमें एक चुटकी अक्छत भी डाल सकते हैं जब जीवन में लगे कि कस्ट ज्यादा हो रहा है जीवन में आप चाहते हैं कि सभी गरह आपके अनुकूल ही फल दे सभी गरह को प्रसंद करने की बजाए अगर आप सिर्फ सूरे की अराद ना करें तो आपका भागे उदे होने लगता है एक बात याद रखिएगा रवी बार के दिन लाल साग भूजा यानि जैसे मूड़ी बेगर होता है न तो उसको भी नहीं खाना चाहिए और मसूर की डाल और मशली नहीं खाना चाहिए अगर आपको सूरी को प्रबल करना है तो ध्यान डखते हैं और अगर नौकरी में परेशानी हो रही हो तो सूरी को जल जरूर अरपित करें भगवान सूरी को आप परणाम करके 27 वर गायतरी मंत्र भी पढ़ सकते हैं आपकी मुस्किलें दूर हो जाएगी सूरी साक्षाद देव हैं और इसका सिर्फ बैग्यानिक आधार भी है सिर्फ ऐसे जलम अपर अरपित नहीं करते हैं जिसका सूरी अच्छा होता है उसको चारो दिसाओं से खूप तरक्की होती है उसकी मान सम्मान बढ़ता है पिता का साथ मिलता है और पैतरिक संपत्ती पेगर है की भी प्राप्ती होती है मुस्किलें कम होती है अगर जैसा कि मैं भी आपको बताया के लाल मिर्च सुखी वी लाल मिर्च के बीज अरपित करें तो फसावा रुकावा धना आता है ये प्रियोग इस अधुनी को में हर को हर किसी को करना चाहिए हम आप से भीदा करेंगे हर हर महादेव